Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम वर्धमान एक्रिलिक के पूरे डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस कंपनी के अंदर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे क्या-क्या डिस्कस करने वाले, तो कंपनी का प्रोफाइल, कंपनी की प्रमोटर्स, होल्डिंग, पीयर कंपैरिजन हम यहाँ पे करने वाले। उसके अलावा जो पिछले कुछ क्वार्टर्स के नंबर थे वो हम देखने वाले, और उसके अलावा जो फाइनेंशियल रेशियोज हमें यहाँ पे बता रहे हैं उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, और उसके अलावा और भी फाइनेंशियल टर्म जो होगी वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी काम क्या करती है। ये जो कंपनी है ये एक्रिलिक फाइबर और एक्रिलिक टो बनाने का ये कंपनी काम करती है। तो देखिए, इसके नाम से ही पता चल जाता है कि ये एक एक्रिलिक कंपनी है। अब एक्रिलिक फाइबर ये क्या होता है, जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं तो उससे ये बनते हैं। तो देखा जाए तो जिस तरीके से जो टेक्सटाइल प्रोडक्ट की डिमांड हमें जो एक्सपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से हमें बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो वहाँ पे आने वाले दो से तीन साल पूरे टेक्सटाइल सेक्टर के लिए हमें वहाँ पे काफ़ी अच्छे नजर आते हैं, और वहाँ पे ये कंपनी कैसे अपने आप को इम्प्रूव करती है वो देखना काफ़ी ज़रूरी रहेगा। तो ये था कंपनी के बारे में। अब यहाँ पर अगर हम कुछ वैल्यूएशन टर्म्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए बहुत ही छोटी सी कंपनी है, 510 करोड़ का यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैप है। और अगर हम बुक वैल्यू की बात करेंगे तो लगभग पचास रुपए की यहाँ पे कंपनी की बुक वैल्यू है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो प्राइस टू बुक वैल्यू का नंबर है ये सिर्फ 1.25 टाइम्स है। तो वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अट्रैक्टिव नजर आता है। अगर डेट की बात करेंगे तो ऑन डेट कंपनी के ऊपर कोई डेट नहीं है, तो ये काफ़ी अच्छा है। अगर इंडस्ट्री के पी की अगर हम बात करेंगे तो ये 8.30 का है और अभी ये स्टॉक लगभग 10 के पी पे ट्रेड हो रहा है। लेकिन देखिए गाइस, जो पिछले साल जो कंपनी की अर्निंग्स रही है, जिस तरीके से रेवेन्यू के नंबर्स गिरे हैं, तो ये वैल्यूएशन के नंबर्स उस बेसिस पे, तो उस बेसिस पे हम यहाँ पे वैल्यूएशन नहीं निकाल सकते। लेकिन देखिए जिस तरीके से अभी आने वाले टाइम पे टेक्सटाइल इंडस्ट्री ग्रो हो सकती है, तो वहाँ पे ये जो पाँच से छः का पी रेशियो, तो कि पहले वहाँ पे कोई ग्रोथ अवेलेबल नहीं थी तो मार्केट पाँच से छः का पी दे रहा था, लेकिन अब यहाँ पर एक अच्छी ग्रोथ अवेलेबल है तो मार्केट पंद्रह से बीस का पी भी इन स्टॉक को इन लॉन्गर होराइजन दे सकता है। अगर हम यहाँ पे कुछ और एक पॉजिटिव वे की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 75% का यहाँ पे कंपनी की प्रमोटर्स होल्डिंग है। तो अगर हम प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करेंगे तो ये काफ़ी बड़ा एक अच्छा नंबर है और ये एक कॉन्फिडेंस देता है। अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो ये आपके लिए कॉन्फिडेंस देता है कि प्रमोटर्स का जब इतना होल्डिंग है तो वो अपने बिजनेस पे वो ट्रस्ट करते हैं।
अब यहाँ पर अगर हम फिनेंशियल ट्रेंड के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए 18-19 में काफ़ी अच्छी ग्रोथ थी, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी वहाँ पर कम हुई थी। लेकिन उसके बाद अगर हम देखेंगे तो बहुत ही बैड क्वार्टर कंपनी के लिए रहा था, लेकिन वहाँ पे कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी थी। और देखिए पिछले साल अगर हम देखेंगे जो बाकी की टेक्सटाइल कंपनीज है उनके लिए काफ़ी अच्छा रहा है, लेकिन देखिए ये एक छोटी सी कंपनी है, अगर हम देखेंगे 300-400 करोड़ मतलब मैक्स टू मैक्स 400 से 500 करोड़ के रेवेन्यू पे ये कंपनी काम करती है। तो जब इतनी सिचुएशन वर्स होगी तो इन कंपनी को सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा और वही हमें यहाँ पे होता हुआ नजर आया है। अब यहाँ पर ये जो कंपनी के क्वार्टरली नंबर्स हैं, तो देखिए अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखोगे सितंबर 2020 से लेके मार्च 2021 तक कंपनी के जो रेवेन्यू के नंबर्स थे वो काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़े थे। अब देखिए ये जो क्वार्टर है पर्टिकुलरली क्वार्टर, ये हमें इग्नोर करना चाहिए क्योंकि यहाँ पर हमने कोविड की सेकंड वेव देखी है और इसकी वजह से बिजनेस बहुत कम हुआ था और इसी की वजह से ये रेवेन्यू का नंबर गिरा है। लेकिन फिर भी यहाँ पे कंपनी ने लगभग 7 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था, तो वो काफ़ी अच्छा है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो बाद में यहाँ पे 62 करोड़ के रेवेन्यू के नंबर थे, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर कम हो गई थी क्योंकि जो कंपनी के ऑपरेटिंग कॉस्ट है कंपनी की वो हमें यहाँ पे बढ़ती हुई नजर आई थी। ये आप देख सकते हैं कि 58 करोड़ का यहाँ पे कंपनी का टोटल एक्सपेंडिचर हुआ था। तो देखिए ये जो इंडस्ट्री है यहाँ पे कैपिटल इन्वेस्टमेंट आपको बहुत करना पड़ता है, क्योंकि अगर आपको सिंथेटिक फाइबर्स, एक्रिलिक जो टो है, अगर इनको अगर आपको मैन्युफैक्चर करना है तो वहाँ पर आपको मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी लगानी पड़ेगी। वो तो वहाँ पे आपकी फिक्स कॉस्ट वगैरह, वेरिएबल कॉस्ट वगैरह, आपकी फिक्स कॉस्ट तो सेम रहेगी, लेकिन जो वेरिएबल कॉस्ट है वो यहाँ पे कभी भी बढ़ सकती है। क्योंकि अभी हमने देखा है कि जिस तरीके से यहाँ पे इन्फ्लेशन बढ़ा है तो वेजेस की भी डिमांड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हाई हो रही है, तो वो एक बड़ा इशू मुझे यहाँ पे नजर आता है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 510 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है, तो हम यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि यहाँ पे एफ I S और डी I S की होल्डिंग होगी, क्योंकि डी I S इतनी छोटी सी कंपनी में इन्वेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि उनके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं और फॉरेन इन्वेस्टर्स जो बड़ी बड़ी ब्रोकरेज फर्म्स होती है उनकी जो रिपोर्ट्स होती है उनको देख के वो इन्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर वो जो बड़ी ब्रोकरेज फर्म्स होती है वो इतनी छोटी कंपनी को अपने रडार पे नहीं रखती है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो पूरा बाकी का शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे पब्लिक के पास है। तो देखिए अगर आने वाले टाइम पे हो सकता है अगर कंपनी में कुछ अच्छा बिल्टअप हो रहा है तो कोई बड़ा इन्वेस्टर यहाँ पे स्टेक ले सकता है। जैसे कि अगर हम देखेंगे कुछ टेक्सटाइल कुछ टेक्सटाइल की कंपनीज हैं वहाँ पर जो बड़े बड़े एस इन्वेस्टर्स हैं वो अपनी अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं, लगभग एक से दो परसेंट की उनकी होल्डिंग्स वहाँ पे आ रही है। तो ऐसा यहाँ पे होता हुआ हमें नजर आ सकता है।
तो देखिए डेट तो यहाँ पे कंपनी का एकदम नी के बराबर है, लेकिन अगर हम, हमने देखा है कि जो प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे कंपनी की कम हुई है तो ये देख सकते हैं कि प्रॉफिटेबिलिटी ऐसे कंपनी की बढ़ी थी, लेकिन देखिए पिछले साल काफ़ी डिफिकल्टीज रही थी, तो पिछला साल इमेजिन करना यहाँ पे सही नहीं रहेगा। और लेकिन जो सेल्स ग्रोथ की अगर हम बात करेंगे तो ये लगातार कंपनी का गिर रहा है, तो ये एक थोड़ा नेगेटिव पॉइंट मुझे यहाँ पे नजर आता है। लेकिन अगर हम आरओसी की बात करेंगे तो आरओसी का नंबर यहाँ पे एक अच्छे से स्टेबल हो रहा है और अभी लगभग 15% का आरओसी हमें यहाँ पे नजर आता है। तो देखिए अगर हम आरओसी की बात करेंगे, कैपिटल, कैपिटल इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री के अंदर ये कंपनी काम कर रही है, तो वहां पर अगर हम देखेंगे तो 15% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अच्छा एम्प्लॉयड है। और उसके बाद अगर हम देखेंगे जो रिटर्न ऑन इक्विटी है, तो देखिए कंपनी को कोई इंटरेस्ट तो पे नहीं करना पड़ता है, लेकिन कंपनी को टैक्स पे करना पड़ता है, तो उसके बाद में जो नेट प्रॉफिट बचता है तो वहां पर अगर हम देखेंगे तो लगभग 12% का आरओई हमें यहाँ पे नजर आता है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम रिटर्न रेशियोज की बात करेंगे तो एक कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री के हिसाब से ये रिटर्न रेशियोज मुझे यहाँ पे अच्छे नजर आते हैं। और एक बार ये जो वापस रिकवरी आ रही है तो वहाँ पे रेवेन्यू के नंबर्स बढ़ेंगे, तो ऑटोमेटिकली ये रिटर्न रेशियोज भी हमें इंप्रूव होते हुए नजर आएंगे। अब यहाँ पर अगर हम पीयर कंपैरिजन की अगर हम बात करेंगे तो देखिए ये जो ग्रासिम इंडस्ट्री है इससे हम कंपेयर नहीं करेंगे, क्योंकि इनका अगर हम देखेंगे तो ये टेक्सटाइल के अलावा बहुत सारे बिजनेसेस में हमें ये कंपनी नज़र आती है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे सीमेंट बिजनेस में भी, और ये बहुत सारी होल्डिंग्स भी इनके पास है, तो हम इससे कंपेयर यहाँ पे नहीं करेंगे। तो उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो फिलाटेक्स इंडिया वो कंपनी भी काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रही है, और खास करके वर्धमान, अगर हम वर्धमान एक्रिलिक के कंपैरिजन में अगर हम देखेंगे तो वो कंपनी काफ़ी अच्छे तरीके से हमें परफॉर्म करती हुई नज़र आ रही है। तो अगर हम सबसे पहले अगर हम यहाँ पे price to earning ratio point of view से अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे सबसे सस्ते वैल्यूएशन पे सेंचुरी इंका ये जो कंपनी है ये ट्रेड हो रही है। अगर उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो एक इससे भी छोटी सी कंपनी है जिसका मार्केट कैप अगर हम देखेंगे तो 445 करोड़ का है और इसका नाम है पशुपति एक्रीलॉन। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इनके वैल्यूएशन टर्म्स के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्वार्टरली सेल्स की ग्रोथ भी अच्छी है, जबकि वर्धमान एक्रिलिक की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर नेगेटिव ग्रोथ हमें देखने को मिली है। लेकिन अगर हम सेंचुरी इंका की बात करेंगे तो यहाँ पर आरओसी का नंबर 8.92 परसेंटेज है, तो आरओसी का नंबर हमें वर्धमान एक्रिलिक का बढ़िया नजर आता है। लेकिन अगर हम पशुपति एक्रीलॉन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो क्वार्टरली सेल्स काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हुई है और 28% का हमें कंपनी का आरओसी नज़र आता है। तो अगर हम देखेंगे तो एक छोटी कंपनी है और काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे ट्रेड हो रही है, तो यहाँ पर ये इन पैरामीटर्स पे काफ़ी अच्छी हमें ये कंपनी उतरती हुई नज़र आ रही है।
और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे पिछले क्वार्टर में इस कंपनी ने 2.45 करोड़ कमाए थे, तो यहाँ पर इस कंपनी ने 13.78 करोड़ कमाए। तो देखा जाए तो पूरी इंडस्ट्री में इनके जो नीचे की जो कंपनी जो इसका मार्केट कैप इस कंपनी से कम है, तो वो कंपनी ने ज़्यादा नेट प्रॉफिट पिछले क्वार्टर में जनरेट किया। तो ये दिखाता है कि थोड़े वैल्यूएशन पैरामीटर्स में यहाँ पर हमें इश्यूज नजर आते हैं। ये दिखाता है कि जो अदर कंपनीज है वो काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रही है as compare to Vardhman acrylic. तो देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये स्टॉक 63 पे ट्रेड कर रहा है और ऑल टाइम हाई 84 रुपीज़ का है। तो वहाँ से अगर हम देखेंगे तो लगभग 25% करेक्शन पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री, अगर मैं सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री की अगर हम बात करूंगा तो वहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिख रही है, दिख रही है। लेकिन जो कंपनी यहाँ पे कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रही है, जिनको लगातार ऑर्डर्स मिल रहे हैं, जिनके अंदर सिग्निफिकेंट ग्रोथ है, जिनके मार्जिन काफ़ी अच्छे हैं, मैं उन कंपनीज के साथ जाना ज़्यादा पसंद करूंगा। तो देखिए यहाँ पर अगर हमने देखा है पीयर कंपेरिजन में देखा है कि इसके अलावा काफ़ी ऐसी कंपनीज है जो इस कंपनी से अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो अगर हम देखेंगे तो इसके अलावा एक काफ़ी अच्छी बेहतरीन अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है। तो मेरे ख्याल से आ, ये जो long term point of view से आपको मेरे ख्याल से इसको अवॉइड करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया हुआ है तो मेरे ख्याल से अगर आपका कोई और पर्सपेक्टिव है तो हमने यहाँ पे जो फाइनेंशियल नंबर है उस पॉइंट ऑफ व्यू से हमने यहाँ पे बात की है, तो मेरे ख्याल से long term point of view से अवॉइड करना ही सही रहेगा। अगर शॉर्ट टर्म की बात करेंगे तो देखिए पूरी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए मार्केट काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहा है, तो वहाँ पर अगर कोई स्टॉक्स रैली होंगे तो डेफिनेटली ये स्टॉक भी रैली होगा। तो मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म में 10 से 15% का अपसाइड तो यहाँ पे है ही है, और उसके अलावा पूरा सेक्टर और ज़्यादा पॉजिटिव वे में रहता है, तो वहाँ पे डेफिनेटली 20 से 25% का कैपिटल एप्रिसिएशन भी आपको यहाँ पे मिल सकता है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आपको vardhman acrylics के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.